तुरूस्ट नियूज में आप सभी का स्वागत है आदानी अम्बानी के घर में दिवाली हो गई है यानि जो पिछला साल था 2017 इनका बहुत ही अच्छा हुआ है तकरीबन तकरीबन 125 प्रतीशत की बढ़हत्री हुई है इनकी कमाई में इसके बारे में हम आपको बताएंगे लेकिन एक ऐसा भी प्रतीश है जिसका नाम है तमिलाडू जिसकी सरकार ने बहुत ज़्यादा करजा ले लिया है कितना करजा 3,15,000 करोड रुपे का जिसमें से 25 प्रतीशत का जो करजा है वो सिर्फ और सिर्फ वहां के बिजली बे भाग का है यानि तमिलाडू एलेक्रिसिटी बोड का करजा क्यों हुआ क्या उन्होंने बहुत ज़्यादा बिजली देनी शुरू कर दी क्या उन्होंने किसानों की बहुत मदद कर दी या फिर जो तरमिलाडू की सरकार है उसने बहुत जाद आच्छे इच्छे स्कूल्स बना दिये हस्पताल खोल दिये या फिर सडके अच्छी हो गई है यहां की या फिर फ्री में बिजली बट रही है ऐसा यहां पे कुछ नहीं हुआ है जनाब और तमिलाडू जो स्टेट है वो करजे के बोज बितले दूख चुका है अब आपको यह लग रहा होगा कि मैं तमिलाडू के करजे के बारे में आपको क्यों बता रहा हूँ यह बहुत जानना जरूरी है क्योंकि यह तमिलाडू भी हमारे ही देश का एक अंग है और ये जो स्टोरी है ये आपसे भी जुड़ी होई है और ये ऐसे कुछ लोगों से जुड़ी होई है जिनका नाम है अदानी अदानी ग्रुप से जुड़ी होई एक कहानी है दुनिया भर में अगर आप देखें अगर आप देखें ऐसी स्थिति आ गई है दुनिया भर में सोलार पावर को साधा महत्वता दी जा रही है और सोलार पावर से बिजली जिनरेट की जा रही है भारत वर्षिक ऐसा देश है जहाँ पर सूरज महराज हमेशा प्रसंद रहते हैं वुक्क हमारे ओपर प्रकौप और उसके साथ आशरवाद भी बनाए रखते हैं बट हमारा देश ऐसा है जो आज भी कोईले से जनरेट की गई बिजली पर निरभर है यानि एक 80 प्रतीश्य बिजली जो है हमारी वो कोईले पर ही निरभर है क्योंकि कोईले से 80 प्रतीशत बिजली जिनरेट हो रही है तो यहां पर एक बहुत बड़ा स्पेस बन जाता है कोल स्कैम का कोल गेट स्कैम आपने सुना होगा इसी तरह का स्कैम एक और चल रहा है यहां पर हिंदुस्तान में जो शायद आपकी नजरों से ओजहल हो चुका है आज खोल ले जा रहे हैं हम पोल उस कंपनी की जिसका नाम है अदानी गृप जो इंडोनेशिया से कोल इंपोर्ट करने वाला सबसे बड़ा इंपोर्टर है अदानी गृप एक ऐसी कंपनी है जो हिंदुस्तान के तक्रीबन तक्रीबन तमाम स्टेट्स में अपनी बिजली पहुचाते हैं इनके प्लांस है और यह कोईले से बिजली जिनरेट करते हैं पिछले पांथ सालों में अगर टीनेबी की बात करें यानि तामिलाडो इलेक्रिसिटी बोर्ट की अगर आप बात करें इन्होंने 2.44 करोड मेट्रिक टन कोईला जो है खरीदा है अगर ये इतना कोईला सीधे सीधे इंडोनेशिया से इंपोर्ट करते इनको पढ़ता सिर्फ 9000 करोड रुपे का इंडोनेशिया एक ऐसा देश है जहां से सबसे जादा मात्रा में हम कोल खरीद दे आ रहे हैं और इंडोनेशिया की सरकार इतनी पारदर्शिता रखती है कि अपने देश के कोईले का जो मोल है जो भाव है वो हर महीने अपने वेबसाइट पर दुनिया के लिए लिख देती है अगर यहाँ की सरकार या फिर भारत सरकार सीधे सीधे इंडोनीशा से ये 2.44 करोड मिट्र टन कोईला खरीती इंडोनीशा से तो सिर्फ और सिर्फ ये हमको पढ़ता 9000 करोड रुपे का लेकिन हुआ यहाँ पे क्या हमने खरीदा अदानी ग्रुप प्राइविट लिमिट्ट से कितने का खरीदा हमने खरीदा है ये 12250 करोड रुपे का यानि सीधे सीधे 3250 करोड रुपे का हुआ नुकसान अब जब RDI यानि डिरेक्टरेट और फ्रेवनियो इंटलिजेंस की इस पे नजर पड़ी तो उन्होंने सवाल पूछा तो ये कहा गया एक गलत हिसाब दिखाया गया एक जूटी तस्वीर दिखाई गई कि इंडोनेशिया से सिंगपॉर सिंगपॉर से भारत या फिर इतना घून के आना पड़ा इसलिए हमको इतना महंगा पड़ गया और इतना जदा हमें पैसा देना पड़ा हकीकत में ऐसा नहीं हुआ RDI ने अधानी ग्रूप की जो कंपनी है सिंगपॉर में उसको तलब किया उसको पूछा आप इसके बारे में जवाब दे आखिर आपने नौ हजार रुपे का माल जो है साड़े सवा बारा हजार रुपे का क्यूं बेचा हिंदुस्तान को अधानी साथ को हिंदुस्तान को किसी भी तरह का जवाब देने का कोई मन नहीं बना वो सीधे सीधे चले गए सिंगपॉर के हाई कोर्ट वहाँ पे जाके उन्हों ने ये कहा कि साथ मैं जो हो एक सिंगपॉर बेस्ट कंपनी हूँ और मुझे हिंदुस्तान वो किसी भी तरह कागिजात या पर किसी भी तरह की जवाबते ही मेरी नहीं बनती है यानि पैसा जो कमाते हैं वो हिंदुस्तान से जब उनके उपर कुस्टन माग आता है तो वो छुप जाते हैं किसी ऐसे तंत्र के पीछे ऐसी ऐसे देश के पीछे की जहां पर उनको फाइदा दिखता है तामिलाडू को जो इन लोगों ने चोट पहुचाई है वो है तीन हजार करोर रुपए लेकिन अगर आप पूरे हिंदुस्तान को देखें तो ये पहुच जाता है फिगर फचास हजार करोर रुपए का तामिलाडू के इस पूरे घोटाले में इनका यानि अदानी ग्रुप का साथ दिया है ADMK के नाधन विश्वनाधन एक्स मिनिस्ट्री ओफ एलेक्रिसिटी रह चुके हैं इन हो ने इनके साथ साथ काट करी और बहुत सारा पैसा खुद भी हडपा और इनको भी हडपने दिया अब आपको लग रहा होगा कि भई अदानी ने पैसा कमाया एक स्टेट के ऊपर इतना ज़्यादा करजा हो गया है तो हमारा क्या गया हम तो अपनी अच्छी जिंदगी जी रहे हैं साथ आप गलत हैं जो आप ये वीडियो देख रहे हैं जिस मुबाइल फोन पे उसको जो पे भी बिजली लगती है यानि इन तमाम चीजों में जो आप बिजली खर्च करते हैं एक यूनिट पर डेर्ड रुपए ज्यादा आप खर्च कर रहे हैं आज की डेट पर इसके अलावा जो खिसान है जो भी मैनुफैक्टरिंग यूनिट है बिस्केट हुआ नमकीन हुआ म इतनी भी चीज़ें पीच चाहें वो डाल हो दूद हो आटा हो चीनी हो जो रुग्जर जरूरत की चीज़े थी उस सब बढ़ चुकी है उन तमाम चीजों का कारण एक ये भी है यानि जो लूट है भारत माता की वो अब तक खतम नहीं हुई है कहीं से अब मैं एक बहुत टाइम्स के हिसाब से अगर आप देखें जो अदानी जी की कंपनी है उसमें हुआ है 124 दिशंबलब 6 प्रतिशत का इजाफा 2017 जनवरी 2017 में इस कंपनी की जो कुल वैल्यू थी वो थी 4.83 डॉलर और दिसंबर आते आते इस कंपनी की जो कुल वैल्यू हो चुकी थी 10.4 बि जनाब हमें भी यह फॉर्मिला बता दें हमको बहुत थोड़ी सी तंख्वा मिलती है हम भी आपके फॉर्मिलों को अपला लेंगे इसके बाद बात करते हैं अम्बानी साहब की अम्बानी साहब में बहुत अच्छी चलांग मारी है इनके पास थे 22.70 बिलियन डॉलर और ज तक्रीबन तक्रीबन 77 प्रतीशत की रही है पिछले साल इसके बाद कुमार बिला आजीम प्रेम जी उदे कोटक विकरम लाल लक्ष्मी मितल इन सबका जो इजाफा है वो तक्रीबन तक्रीबन 40 से 50 प्रतीशत का रहा है सन 2017 में आखिर इनको इतना ज़्यादा पैसा कहां से आता है ये सोचने की बात है खैर ये बिजनसमैन है ये कमाते होंगे बहुत अच्छी बात है इनके ग्रोथ से देश के भी उन्नती होती है लेकिन इनकी जो उन्नती है वो देश के गरीबों तक नहीं पहुचती है ये देश के गरीबों का पैसा मार कर यानि आपकी और मेरी जेब का पैसा मार कर अपनी फिजोरियां भर रहे हैं जिसके पास पैसा है उसका पैसा दिन रात बरता चला जा रहा है और जो मध्यम वर्ग है या फिर निचला तजबा है वो दो वक्त की रोटी के लिए भी सोचता है इन तमाम सवालों के साथ मैं आपको छोड़े चला जा रहा हूँ सोचने की बात है जरा सोचिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए ये मेरी जरूरत ही नहीं बलकि हम तमाम हिंदुस्तानियों की जरूरत है हम तमाम हिंदुस्तानियों का सवाल है जो उन लोगों तक पहुँचना ही चाहिए जो ये घोटाला कर रहे है बने रहे हमारे साथ दरूस्ट न्यूस जो आपको तमाम खबरे दिखाता है जो सीधे आपकी जड़ों से जड़ा होता है सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको तमाम खबरे मिलती रहे जो सिर्फ और सिर्फ हम आपके लिए बनाते हैं धन्यवाद